हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने IQ9T Android वाइल फोन में आप जो fingerprint icon animation setting को आपना change कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह fingerprint icon animation setting जो काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में हम आपको detail में जनकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह यह option मिलेगा fingerprint icon animation इस option को select करना है अभी आपका page open होगा fingerprint icon animation का इसमें आपको mobile phone की screen दे रखे ओपर की साइड यह बड़ी से screen यह आपको sample में दे रखे है आपको नीचे की साइड यह boxes दे रखे है इनका आपको use करना है ठीक है तो यहाँ पर देखिए मेरे पहले number के box में यह लिकमाक लगा हुआ है तो इस तरीकी का यह round shape में यह fingerprint icon दिखाई दे रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ यह देखिए round shape में यहाँ दिखाई देगा gold shape है इसकी ठीक है तो इसकी जो shape हम change कर सकते है आइकन का animation यहाँ पर change हो रहा हम दूसरा box यहाँ पर select करते है त आपको पहले round shape का था आप देखिए इस तरीकी का ही है ठीक है तो इस setting जो नहीं इस तरीकी से fingerprint icon animation आप setting को change कर सकते है अब मैं आपको यह fingerprint icon animation setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको करना है mobile phone का आपको setting page यह फिर से open करना है starting से ठीक है setting page को open कीजिए setting page में आपको सबसे उपर इस search icon select करना है और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना है fingerprint icon animation ठीक है तो आपको नीचे की side यह option शो जाएगा fingerprint icon animation का यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप search bar में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ प आपका phone आपको directly setting में आपको लेकर आ जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को डूंडनेगा आपके mobile phone में